नमस्कार दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ किड्स स्पेशल recipe. आज मैं बनाऊंगी meethi mathri, लेकिन स्टार की शेप में, और इन्हें बड़ी हेल्दी वर्जन के साथ बना करके तैयार करूंगी। इन meethi mathri को बनाने में मैं मैदा का इस्तेमाल नहीं करूंगी, इन्हें मैं जिनसे रोटी बनाती हूँ उसी आटे के साथ बना करके तैयार करूँगी। और हाँ दोस्तों, इसे मैं बची हुई चाशनी के साथ बना करके तैयार करूँगी और इसकी शेप ऐसी है, इसे बच्चे बड़े ही खुश होकर के खाना पसंद करेंगे। तो आइए चलिए देखते हैं इन स्टार मठरी को मैं कैसे बना करके तैयार करती हूँ। दोस्तों, ये मेरी बची हुई चाशनी है। अभी मैंने गुने बनाए थे गणगौर पर, गुलाब जामुन बनाए थे, बस वही चाशनी बच गई है। आप चाहें तो छान सकते हैं, लेकिन मैं इसे नहीं छानूंगी क्योंकि इसमें केसर के धागे हैं, इलायची है, कुछ गुलाब जामुन के टुकड़े भी हैं। बस इसे ऐसे इस्तेमाल करूँगी। ये एक कटोरी चाशनी है। ये डेढ़ कटोरी मैंने गेहूं के आटे को छान के ले लिया है, जिससे हम रोटी बनाते हैं। इसमें मैं एक बड़ी सर्विंग स्पून देसी घी के डाल लूँगी, क्योंकि देसी घी में ही मठरी अच्छी बनती है। अब इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। इसमें हमें घी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी मोइन में। ये मैं एक टेबल स्पून ड्राई रोस्टेड तिल डाल दूँगी। जब भी मठरी वगैरह बनाएं तो तिल को ड्राई रोस्ट कर कर ही डालें, क्योंकि हमारी चाशनी है, इसमें भी चिकनाई है, तो बस इतना ही मोइन काफ़ी है। अब मैं जो चाशनी है इसे इसमें डाल दूँगी और अच्छी तरह से मिला लूँगी। यदि मुझे आटे की ज़रूरत पड़ेगी तो मैं और ले लूँगी। दोस्तों, मेरा आटा अच्छी तरह से बाइंड हो गया है और मैंने इसमें आधा कटोरी और डाला था, कुल मिलाकर दो कटोरी आटा। ढक के इसे मैं दस मिनट रेस्ट करने के लिए रख दूँगी। दस मिनट बाद देखिए हमारा मठरी का आटा अच्छे से सेट हो गया है। अब मैं हाथ में आधा चम्मच घी लगाऊंगी और इससे एक से दो मिनट के लिए अच्छी तरह से मैं मसल लूँगी। ऐसा करने से हमारी मट्ठी बहुत अच्छी बनकर तैयार होंगी। आटे को हमने अच्छे से मसल लिया है और इसे चार भागों में डिवाइड कर लिया है। दोस्तों ध्यान रखें, आटा हमारा टाइट होना चाहिए। अब मैं एक पेड़ा लूँगी और इस तरीके से इसके कॉर्नर्स को मैं सही कर लूँगी ताकि बेलते समय ये फटे नहीं। अब मैं बेलन से इसे बेल लूँगी। देखिए मैंने इस तरीके से इसको बेल लिया है और देखिए ये कॉर्नर्स हमारे क्रैक हो रहे हैं, तो इन्हें मैं हाथ से इस तरीके से दबा दबा करके सही कर लूँगी और इसे मैं दोबारा बेल लूँगी। दोस्तों इसे थोड़ा थिक ही बेलना है, देखिए इस तरीके से। और देखिए ये कटर है, मैं इसकी मदद से इनको स्टार की शेप दूंगी। देखिए मैंने एक एक करके सभी को इस तरीके से काट लिया है। कटर से मट्ठी काटने के बाद जो ये एक्सेस डो है इसे मैं निकाल दूंगी और देखिए कितनी सुंदर स्टार शेप बन करके तैयार हुई है। देखिए मैंने बाकी बचे हुए डोसे भी इसी तरीके से ये स्टार मट्ठी बना करके तैयार कर लिए। आइए अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। स्टार मठरी फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में ऑयल को गर्म कर लिया है और दोस्तों ऑयल मीडियम गर्म होना चाहिए और एक बार में जितनी मट्ठी आ जाएंगी हम उतनी मट्ठी तेल में छोड़ देंगे और फ्लेम जो है मीडियम रखेंगे। अब इन मट्ठी को हम अलट पलट कर हल्के हाथ से हिलाते हुए इन्हें हम फ्राई करेंगे जब तक ये गोल्डन क्रिस्प तल करके तैयार ना हो जाएं। देखिए दोस्तों, हमारी मट्ठी गोल्डन क्रिस्प बन करके तैयार हैं और इन्हें फ्राई करने में हमें लगभग तीन से चार मिनट लगे हैं। अब हम इन मट्ठी को एक छलनी में निकाल लेंगे ताकि एक्सेस ऑयल कढ़ाई में निकल जाए और हमारी मट्ठी बहुत अच्छी बन करके तैयार हों। देखिए, सभी मट्ठी को मैंने छलनी में निकाल लिया है और इस तरीके से झटक दूंगी ताकि थोड़ा ऑयल भी छलनी में होगा वो भी निकल जाएगा। अब मैं छलनी समेत मट्ठियों को एक थाली में रख दूंगी, जो एक दो बूंद ऑयल होगा वो भी बाहर आ जाएगा। और देखिए हमारी कितनी अच्छी मट्ठी बन करके तैयार हुई हैं। ठीक इसी तरीके से मैं बाकी बची मट्ठियों को भी फ्राई करके तैयार कर लूँगी। देखिए हमारी कितनी अच्छी स्टार मट्ठी बन करके तैयार हुई हैं। तो दोस्तों, मेरी बताई गई रेसिपी के अनुसार आप भी बच्चों के लिए स्टार मठरी बना करके तैयार कीजिए। और इसे मैंने लेफ़्ट ओवर चाशनी से बनाया है। और दोस्तों, इसमें मोयन की बहुत कम ज़रूरत होती है क्योंकि गेहूं का आटे में मोयन कम डलता है। उसके अलावा हमने तिल डाला है, वो भी मोयन का काम करता है। और उसके अलावा जो चाशनी है उसमें भी चिकनाई है, तो हमें इसमें घी की बहुत कम ज़रूरत पड़ी है। तो दोस्तों बनाइए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टा आईडी मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, मैंने लेफ्ट ओवर चाशनी के साथ और भी कई रेसिपीज़ बनाई हैं, उनके लिए आपको मेरे चैनल पर लेफ्ट ओवर चाशनी की रेसिपीज़ की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसको ज़रूर विजिट कीजिएगा। और दोस्तों, यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद।